Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ जो है मेरे देख रहे हैं आलू कितने अच्छे से हुए हैं। तो मैं आज आपके साथ मैंने जो आलू हार्वेस्ट किए हैं, मैं उसकी वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं दिखाती हूँ आपको कि देखिए मेरे जो गार्डन में हैं आलू वो कैसे लगे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए ये आलू अभी छोटे हैं क्योंकि मैं थोड़ा इसको जल्दी निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे इस क्यारी में जो है प्याज लगानी है और मेरी प्याज की पौध भी काफ़ी बड़ी हो गई है तो मुझे इसलिए इसको थोड़ा जल्दी निकालना पड़ रहा है, नहीं तो ये थोड़ा और अगर ये जैसे अभी ग्रीन लग रहे हैं, ये थोड़ा येलो पीले हो जाते हैं पत्ते, तभी इसको निकाला जाता है, पर मैं थोड़ा जल्दी निकाल रही हूँ। तो ये देखिए ये देखिए आलू, इसमें कोई आलू तो बहुत बड़े साइज़ का है और कुछ छोटे साइज़ के वैसे ये थोड़े और बड़े होने थे कि अगर मैंने और टाइम थोड़ा रखती एक दो हफ्ते, लेकिन क्योंकि मुझे प्याज लगाना है क्यारी में तो मैंने इसको थोड़ा जल्दी ही निकाल लिया है। तो देखिए कितने अच्छे से आलू हुए, साइज़ भी आप देख रहे हैं ठीक ठीक मीडियम साइज़ के आलू हैं, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं और बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं। तो ये देखिए आलू काफ़ी अच्छे हैं और कुछ बड़े हैं कुछ छोटे आलू हैं, साइज़ भी इनका थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट है। तो जो बड़े आलू हैं वो तो मैं इजीली सब्ज़ी में यूज़ कर लूँगी और जो मेरे छोटे छोटे आलू हैं मैं उनका दम आलू बनाऊँगी बाद में। और फ्रेंड्स हम लोग जो उत्तराखंड में इसकी थिचौड़ी करके एक डिश बनती है, आलू को सिल में आलू को सिल में थोड़ा से कूटा जाता है और उसको ऐसे जो है सिल से ऐसे कूट के तो उसके साथ जो बहुत अच्छे से एक डिश बनती है। मैं कभी आपके साथ उसकी रेसिपी भी ज़रूर शेयर करूँगी। और ये जो आलू हैं बिल्कुल जैविक आलू हैं, इस पर मैंने बिल्कुल कोई भी बाहर की जो यूरिया वाली खाद होती है वो यूज़ नहीं की है। बस मैंने इसमें अपनी जो मेरे पास काउ डंग है, काउ गोबर की खाद, वही मैंने इस पर यूज़ की है। तो देखिए आलू भी ठीक साइज़ के हुए हैं ना, ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं और बहुत ज़्यादा जो हैं छोटे नहीं हैं। तो क्योंकि अगर इसमें यूरिया वगैरह डाली जाती है फ्रेंड्स तो ये बहुत बड़े बड़े साइज़ में हो जाते हैं, लेकिन क्योंकि हम लोग को जैविक, मुझे जैविक खेती बहुत ज़्यादा सही लगती है और जैविक चीज़ें ही मैं ज़्यादा उगाती हूँ, तो मुझे जो ऊपर की खाद होती है यूरिया वगैरह वो डालना मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तो आप कह सकते हैं कि ये जो है फुल ऑर्गेनिक वेजिटेबल है मेरे गार्डन के आलू। और देखिए मैंने आज अपने गार्डन से जो है ये सेमफली भी मैंने हार्वेस्ट की है। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में अपने गार्डन टूर में बताया था कि मेरे जो गार्डन में है देखिए सेमफलियाँ कितनी अच्छे से लगी हैं और ये कम से कम एक किलो से ज़्यादा ही सेमफली है। और ये जो सुआ है, सुआ की सब्ज़ी वो भी मैंने हार्वेस्ट की है थोड़ी सी, देखिए। और देखिए मैंने थोड़ी सी मेथी भी हार्वेस्ट की है, मैंने थोड़ी निकाली क्योंकि मुझे खाली इसके पराठे बनाने हैं, तो ताज़ी ताज़ी मैं अपने गार्डन से निकालती हूँ जब मुझे जितना चाहिए होता है। तो अभी मैं इस मेथी के जो है मॉर्निंग में पराठे बना दूँगी। और ये देखिए कितनी फ्रेश हुआ है, बिल्कुल ताज़ी ताज़ी एकदम से। और जो इसका टेक्सचर आता है, इसका जो स्वाद आता है बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया ये फुल ऑर्गेनिक मेरे गार्डन की वेज होती हैं। मैं इसमें बाहर से कोई भी खाद, ऊपर की खाद यूज़ ही नहीं करती हूँ।
और ये देखिए अदरक भी मेरे गार्डन के हैं, मैं थोड़ा थोड़ा करके ही निकाल रही हूँ, उससे गार्डन से अपने थोड़ा निकाल के फिर यूज़ कर लेती हूँ, फिर और निकालती हूँ। और ये मूलियाँ भी मैं निकाल रही हूँ क्योंकि छोटी निकालनी पड़ रही है मुझे भी, मेरा जो प्याज लगाने का टाइम है वो भी हो गया है। तो ये मैंने बाद में बोई थी आलू के साथ ही, तो बस थोड़ी थोड़ी मूली निकल रही है, छोटी छोटी हैं। और पहले जो मेरी बड़ी बड़ी मूलियाँ थी वो मैं निकाल चुकी हूँ, तो मैं अभी इनको छोटा ही निकाल रही हूँ। तो ये देखिए मेरे गार्डन की वेज आप देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स जब हम अपना किचन गार्डन बनाते हैं तो उसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। एक तो आपको बहुत अच्छे से जो फ्रेश वेजिटेबल मिल जाती हैं, और अगर आप उसको जैविक तरीके से उगाते हैं, फुल ऑर्गेनिक उगाते हैं, तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा, उसका जो टेस्ट होता है वो भी बहुत अच्छा होता है। और और ये तो सभी को पता है कि जो ऑर्गेनिक सब्जियाँ होती हैं वो हमारे जो सेहत के लिए कितनी अच्छी होती हैं। तो फ्रेंड्स आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुँच जाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही और मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी अच्छे से एक और टॉपिक के साथ। तो, तो देखिए ये है मेरी सारी गार्डन की वेज और होप you कि आप भी इनसे मेरी वेज देखकर इंस्पायर होंगे कुछ ना कुछ। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, और मिलते हैं मेरी अगली वीडियो। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।